श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय हो भोलेनाथ। राधे राधे एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि सावन शिवरात्रि की सरल पूजा में हम किस किस पूजन सामग्री का प्रयोग करेंगे। और इससे पहले भी बहुत सारे सामग्री के वीडियोस चैनल पे हैं, प्लेलिस्ट है शिव पूजन से संबंधित, आप उस प्लेलिस्ट को भी चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, तो आप उन वीडियोस पे भी अवश्य जाएं, बहुत ही महत्वपूर्ण वो सारे वीडियोस हैं। तो फ्रेंड्स, वैसे तो शिवरात्रि हर महीने आती है, परंतु सावन की शिवरात्रि और फागुन मास की शिवरात्रि को महाशिवरात्रि कहा जाता है। इसमें शिव भगवान का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। तो आइए जान लेते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता होगी। विशेष पूजन होता है तो हमें चौकी की आवश्यकता होती है, चौकी सजाएंगे इसके लिए। और यहाँ पर शिव परिवार की आवश्यकता होती है। शिव परिवार की आप तस्वीर ले सकते हैं, मूर्ति ले सकते हैं। इस दिन भोलेनाथ के साथ साथ में है गणेश जी की और गौरी मैया का भी हमें पूजन अवश्य रूप से करना चाहिए। तो आप कोई भी तस्वीर ले सकते हैं। साथ में आज के दिन शिवलिंग का अभिषेक अवश्य रूप से करना चाहिए। अगर आपके पास शिवलिंग है तो आप जो भी जिस भी प्रकार के शिवलिंग है उनका अभिषेक करें, नहीं है तो मिट्टी से पार्थिव शिवलिंग बना करके भी आप अभिषेक कर सकते हैं। साथ में चौकी के ऊपर बिछाने के लिए वस्त्र चाहिए, आप कोई भी हल्के रंग का वस्त्र ले सकते हैं। सावन का महीना होता है तो हरे रंग का वस्त्र भी ले सकते हैं और सफ़ेद या पीले रंग का भी ले सकते हैं। साथ में हमें अभिषेक कराने के लिए जल की आवश्यकता होती है काफ़ी सारा। और इस दिन पंचामृत से चाहे तो अलग-अलग सामग्री से आप स्नान करा सकते हैं या फिर एक साथ मिक्स करके भी स्नान करा सकते हैं। तो हमें दूध, दही, शक्कर, शहद और देसी घी, इस प्रकार से हमें ये सब सामग्री चाहिए। आप चाहे तो सबको एक साथ मिक्स करके भी अभिषेक करा सकते हैं। और घी और दूध और दही यदि गाय का मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा रहता है। इसके अलावा जो भी दूध आपके यहाँ आता है उसका प्रयोग कर सकते हैं, बस वो कच्चा होना चाहिए। साथ में अभिषेक के लिए हमें गंगा जल चाहिए और कुछ अक्षत चाहिए पूजा में प्रयोग के लिए। कलश स्थापना यदि आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी हमें अक्षत यानी कि साबुत चावलों की आवश्यकता होती है। साथ में एक हमें धूप दीप की आवश्यकता होती है। तो इस तरीके से देसी घी का एक दीपक बना लें और धूप ले लें। साथ में वस्त्र रूपी अर्पित करने के लिए कलावा, इसे मौली भी कहते हैं, और उसी के साथ में हमें जनेऊ चाहिए और यहाँ पर काले तिल चाहिए अर्पित करने के लिए। अबीर, गुलाल और मिश्री आदि ले सकते हैं, चंदन ले सकते हैं। यहाँ पर भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए भस्म ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से भस्म आती है। और यहाँ पर देखिए हल्दी और कुमकुम हम गणेश भगवान को और माता पार्वती को अर्पित करेंगे। ऑरेंज सिंदूर भी गणेश भगवान को ज़रूर अर्पित करें। भगवान भोलेनाथ को सिर्फ हम भस्म और चंदन अर्पित करेंगे। यहाँ पर इत्र ले लेंगे और आरती के लिए कपूर ले लेंगे। साथ में माचिस धूप दीप प्रज्वलित करने के लिए। कलश स्थापना के लिए यहाँ पर हम लौंग इलायची, सिक्का, सुपारी और हल्दी की गांठ का प्रयोग करेंगे। अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप एक सिक्का डाल दीजिए इसमें और हल्दी कुमकुम ऐसे ही डाल दीजिए। तो इस तरीके से देखिए, और एक कोई भी पात्र लेंगे जिसमें हम कलश की स्थापना करेंगे, उसे कंठ तक जल से भर लेंगे, उसके कंठ में मौली बांध लेंगे, स्वास्तिक बना लेंगे उसके ऊपर। साथ में पत्ते चाहिए आम के या अशोक के कलश की स्थापना के लिए, और इस तरीके से उन्हें भी टीक लें आप, चंदन लगा लें उनके ऊपर भी। तो कलश स्थापना में देखिए इसके ऊपर रखने के लिए एक प्लेट भी चाहिए कलश के ऊपर रखने के लिए। और दीप कलश बनाएंगे इस पूजन में भगवान भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए जो उनकी प्रिय वस्तु होती है ना, जैसे कि भांग, धतूरा और बेलपत्र के पत्ते चाहिए, और गणेश जी को अर्पित करने के लिए दूर्वा और मदार के पुष्प, मदार के पत्ते और कनेर का पुष्प, पीले कनेर ले सकते हैं। इसी के साथ में आपको जो भी पुष्प मिल जाते हैं और शमी की पत्ती यदि मिल जाती है तो वो पूजा में ज़रूर प्रयोग करें। भोलेनाथ को इस तरीके की वस्तुएं अत्यधिक प्रिय होती हैं, भांग, धतूरा आदि, और जो भी फूल मिल जाते हैं उनका प्रयोग आप पूजा में अवश्य रूप से करें। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से इस सब सामग्री की हमें आवश्यकता होती है। और इसी के साथ में देखिए माता पार्वती को अर्पित करने के लिए आप श्रृंगार की सामग्री रख सकते हैं। इस प्रकार से देखिए बिंदी, चूड़ी, मेहंदी, बिछिया, सिंदूर, महावर, आलता, काजल जो भी हो वो सब आप रख सकते हैं। चाहे तो पाँच, सात या सोलह श्रृंगार की वस्तुएं भी रख सकते हैं। हरी चूड़ियाँ भी अर्पित कर सकते हैं माता पार्वती को आज के दिन, नहीं तो लाल भी अर्पित कर सकते हैं। और इसी के साथ में भोग नैवेद्य में जो भी आपके पास ऋतु फल हो वो अवश्य रूप से अर्पित करें, या फिर फलहारी कुछ भी भोग प्रसाद हो उसे भी आप अर्पित कर सकते हैं। जैसे कि क्योंकि देखिए शिवरात्रि का जो व्रत पूजन होता है उसमें अन्न नहीं खाया जाता है, कुछ तो इसे मीठा रखते हैं, मीठा फलाहारी व्रत रखते हैं, कुछ नमक यानी कि सेंधा नमक का भी फलाहारी भोजन कर लेते हैं। तो जो भी आप भोग प्रसाद में बना रहे हैं वो पहले भगवान भोलेनाथ को ज़रूर अर्पित करें, और साथ में कोई भी ऋतुफल आप अर्पित कर सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा कोई भी आप मेवा मिठाई का भोग लगा सकते हैं भोलेनाथ को। तो फ्रेंड्स, ये वो सामग्री है जो हमें शिवरात्रि के पूजन में चाहिए होती है। अब इस सामग्री में से यदि कोई भी ऐसी सामग्री जो आपको नहीं मिल पा रही है तो कोई चिंता की बात नहीं है, आप बिना उस सामग्री के भी पूजन कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हम महिलाएं अपने घर परिवार में किस प्रकार से किसी भी त्यौहार को मनाती हैं, किसी भी फेस्टिवल का मनाती हैं, उस ये सब जानने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें। अगर आज आप हमारे चैनल पे नए आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओम नमः शिवाय।